बिहार की मुख्यमंत्री लितिश कुमार की अधिक्षता में आज बूदवार को काबिनेट की बैटक की गई है बैटक में कुल 40 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है उसमें बिहार की सरकारी करमचारियों और पिंसंधारियों को लेकर बड़ा फैसला किया गया है जी हाँ महंगाई भत्ता में 4 प्रतीशत की बड़ातरी करने के फैसले को आज बिहार कैबिनेट ने अपनी मंजूरी प्रदान कर दिया असके तहट अब बिहार की सरकारी करमचारियों और पिंसंधारियों को महंगाई भत्ता यानि डिये के रूप में 42 पस्दी के बदले 46 पस्दी मिलेगा वित्वभाक से जुड़े दो एहम फैसलों में नितीज क्याबिनेट ने केंद्री पुनरक्षक वेतन सनरचना में वेतन पेंसन प्राप कर रहे हैं राजसरकार के सरकारी सेवकों पेंसन भोगियों और परिवारिक पेंसन भोगियों को दनांक 17 2030 के प्रपाव से 42 प्रतीश के सरकारी सेवकों और पेंसन भोगियों परिवारिक पेंसन भोगियों को 1 जुलाई 2023 से ही महंगाई बत्ता 42 प्रतीशत के अस्तान पर 46 मिलेगा वहीं वित्त विबाद नियंतरा धीन रास्तिय बचत कार्यालों में वर्तमान में पदस्थापित एवं कारेरत लिपिको एवं कार्याले परिचारियों को जला समहारन नाला में समान पत पर समयुज़त करने हैं तो वित्त विबाद को प्रदिकर्त करने एवं राश्तिय ब बिहार को विशीष राज्य का दर्जा देने की मांग को लेकर केंद्र सरकार से अनुरोद करने का निरने लिया गया है साथी आरक्षन के नए प्रवदान जुसमें अब बिहार में 65 फस्दी आरक्षन किया जाएगा उसे सावेदान की नौवी अनुसूची में शामिल करने को ही सुविकर्ती प्रदान की गई है दरसल सीम नितीस ने सोसल मीडिया पर पोश्ट कर बताया है कि आज क्याबिनीट की बैठक में केंडर बिहार को सिग्रु विसेई सर्अज का दर्जा देंगे हम लोग बिहार को विसेई सराज का दर्जा देने की मांग वर्ष 2010 से ही कर रहे हैं इसके लिए 24 रवंबर 2012 को पटना के गानी मयदान तथा सत्रा मर्च 2013 को दिल्ली के राम लीला मैदान में बिहार को विसेस राज्य के दर्जे कीरे अधिकार रैली भी की गई थी हमारे मांग पर ततकालीन के इंद्र सरकार ने उसके लिए रगुराम राजन कमीटी भी बनाई है जिसकी रिपोर्ट सेप्टेंबर 2013 में प्रकाशित हुई परन्तु उस समय भी ततकालीन के इंद्र सरकार ने उसके बारे में कुछ नहीं किया मई 2017 में भी हम लोगों ने वुसेस राज्य का दर्ज़ा देने के लिए के इंद्र सरकार को पत्र लिका था लेकिन अभी तक उस पे कुछ नहीं हो पाए वहीं बता देए कि आज रितीश कुमार की काबिनेट की बैटिक ति वुसेस राज्य के दर्ज़े की मायं के साथ सार चालिस एजन्डों पर मुहर लगाई गई है आसे ही तमाम अपदेट्स के लिए बने रहे NBC24 पर